मैट्रिक इंटर सभी छात्र छात्राओं के लिए दो बहुत बड़े ऐलान किए गए हैं, बहुत बड़ा खुशखबरी दे दिया गया है। यहाँ पर हम दोनों खुशखबरी को बताने वाले हैं। उससे पहले जो इम्पोर्टेंट न्यूज़ है उनको हम बताएँगे। और आप लोग जानते हैं कि मैट्रिक परीक्षा का जो है कि admit card, final admit card जारी किया जा चुका है, लेकिन इंटर परीक्षा का जो है कि फाइनल एडमिट कार्ड अभी तक जारी नहीं हुआ है। इनका प्रैक्टिकल एग्जाम आयोजित हो रही है। तो देखिए क्यों नहीं जारी हुआ है इंटर परीक्षा का फाइनल एडमिट कार्ड, उस कारण को भी बताने वाले हैं। उससे पहले यहाँ पर देखिए जो कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, यहाँ पर क्या कह रहा है कि वार्षिक माध्यमिक परीक्षा 2021 इंटरनल असेसमेंट प्रायोगिक परीक्षा के सभी प्रकार की सामग्री। तो यहाँ पर ये जो बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा विज्ञप्ति जारी की गई है, इसके अनुसार कह रहा है कि बिहार बोर्ड ने जो है कि सभी डीओ कार्यालय में प्रैक्टिकल परीक्षा से संबंधित, यानी मैट्रिक प्रैक्टिकल परीक्षा से संबंधित जितनी भी सामग्री होती है डीओ कार्यालय को भेज दिया है। तो सभी स्कूल के प्रधान जाइए अपने डीओ कार्यालय से जो है कि प्रैक्टिकल से संबंधित सामग्री को प्राप्त कर लीजिए। और उसके बाद देखिए मैट्रिक की जो प्रैक्टिकल है वो आपको 20, 21, 22 यानी तीन दिन आयोजित की जाएगी। 20, 21, 22 यानी 20 जनवरी, 21 जनवरी, 22 जनवरी को की जाएगी। अब चलिए इस पूरी न्यूज़ को जानिए, दो बड़ी खुशखबरी को जानिए। फर्स्ट खुशखबरी यह है कि जो भी मैट्रिक के छात्र अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं तो देखिए वे डाउनलोड कर पा सकते हैं, क्योंकि देखिए वैसे ही छात्रों का एडमिट कार्ड जारी नहीं हुआ है जिनका जो है कि रजिस्ट्रेशन शुल्क, उसके बाद परीक्षा फॉर्म शुल्क बिहार बोर्ड को जमा प्राप्त नहीं हुआ है। ऐसे छात्रों का जो है कि एडमिट कार्ड रोक दिया गया है। अब देखिए पुनः एक बार जो है कि बिहार बोर्ड ने सभी स्कूलों और कॉलेजों को कहा है कि शुल्क जमा कीजिए, तब ही छात्रों का हम एडमिट कार्ड जारी करेंगे। अगर आप अपने स्कूल में अपना जो है कि रजिस्ट्रेशन शुल्क और परीक्षा फॉर्म शुल्क जमा कर दिए हैं तब भी आप नेट से एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं, तो इसका मतलब है कि आपके स्कूल जो है कि आपका शुल्क बिहार बोर्ड को जमा नहीं किया है। यदि आपने जमा नहीं किया है तो जा कर के अविलंब जमा कीजिए, तभी आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे। तो ये मैट्रिक वाले स्टूडेंट के लिए बड़ी खुशखबरी भरा न्यूज़ है। उसके बाद इंटर वाले का एडमिट कार्ड अभी क्यों नहीं जारी हुआ है, तो इंटर वाले का एडमिट कार्ड अभी इसलिए जारी नहीं हुआ है कि जो कारण मैट्रिक वाले में है वही कारण इंटर वाले में भी है। यानी इंटर वाले छात्रों का भी जो है कि रजिस्ट्रेशन शुल्क, उसके बाद परीक्षा फॉर्म शुल्क, यानी बहुत सारे छात्रों का जमा नहीं हुआ है, इसलिए जो है कि इसमें लेट लग रहा है। और जैसे ही प्रैक्टिकल परीक्षा खत्म होगी तो जो न्यूज़ है उसके अनुसार इंटर परीक्षा का जो है कि फाइनल एडमिट कार्ड 19 जनवरी को जो है कि जारी किया जाएगा। यही अभी तक का न्यूज़ है। अब देखिए किस दिन जारी होता है।
उसके बाद यहाँ पर देखिए पूरी न्यूज़ को आप पढ़ सकते हैं। पूरी न्यूज़ क्या है कि बिहार बोर्ड मैट्रिक परीक्षा फॉर्म और पंजीयन की बकाया राशि जमा नहीं करने पर परीक्षार्थियों का प्रवेश पत्र निर्गत नहीं करेगा। बोर्ड की माने तो बकाया शुल्क जमा करने के लिए बार बार स्कूलों को अवसर दिए गए हैं। ऐसे स्कूल जहां सारे छात्रों का शुल्क जमा नहीं हुआ है, उन्हें अंतिम मौका चौदह जनवरी तक का दिया गया है। यहाँ पर देखिए चौदह जनवरी तक में अगर शुल्क जमा होता है तो ठीक है, नहीं तो ऐसे छात्र जो है कि जिसका शुल्क जमा नहीं होगा वो परीक्षा से वंचित रह जाएगा। और मैट्रिक का जो है कि परीक्षा देखिए सत्रह फरवरी से चौबीस फरवरी तक आयोजित की जाएगी। उसके बाद यहाँ पर देखिए कि विद्यालय के प्रधान कैसे देखिए कैसे डाउनलोड करेंगे, तो अपने यूजर आईडी और पासवर्ड से लॉगिन कर जो है कि प्रवेश पत्र डाउनलोड कर लेंगे। इसके बाद जो है कि हस्ताक्षर और स्कूल का मुहर लगेगा एडमिट कार्ड पर, तभी वैलिड होगा। जैसे अभी आप नेट से डाउनलोड भी कर लिए तो आप जाकर के अपने स्कूल से जो है कि दस्तखत और मुहर करवाइए, तभी उस एडमिट कार्ड का जो है कि महत्व होगा। उसके बाद यहाँ पर कर कह रहा है कि ऐसे परीक्षार्थी का प्रवेश पत्र डाउनलोड करके नहीं देना है जिन विद्यालयों की मान्यता निलंबित या रद्द या वापस ले ली गई है। अब देखिए उसके बाद यहाँ पर क्या कर रहा है कि इंटर परीक्षा का शुल्क अब तेरह तक होगा जमा। तो यहाँ पर देखिए इंटर वाले छात्रों का भी शुल्क जमा नहीं हुआ है, इनको भी जो है कि डेट तेरह तक दिया गया है कि आप लोग जो है कि जमा कीजिए शुल्क। तो ये दो बहुत बड़ी खबर है। इस वीडियो को अधिक से अधिक फैलाए ताकि अन्य छात्र भी जान सके, जिसका एडमिट कार्ड जारी नहीं हुआ है वह जाकर के शुल्क।